सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे घड़ी के कांटों, घंटा और मिनट के बीच कोण ज्ञात करने का आसान तरीका। यदि आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाले इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलें शुरू करते हैं। तो हम लोग पहले प्रश्न को देखें और पूरे कॉन्सेप्ट को पहले हम लोग अच्छी तरह से समझ लें। तो पहला प्रश्न है दस बजकर दस मिनट। यहाँ पर हमें घंटा के लिए प्राप्त है, घंटा यहाँ पर घड़ी को भी दिखा दिया गया है दस बजकर दस मिनट। तो हमें क्या करना है, इसको अच्छी तरह से समझ लेंगे। हमें करना है जो घंटा है उसे, ये दस घंटा है तो दस को हमें साठ से गुना कर देना है, तो कितना प्राप्त हो जाएगा, छः सौ प्राप्त होगा, है ना, छः सौ। और फिर जो मिनट है, मिनट कितना है, दस बजकर दस मिनट, यह भी दस है, तो परंतु इसे हमें गुना करना है ग्यारह से, तो कितना प्राप्त हो जाएगा, एक सौ दस। अब क्या करना है, जो बड़ी संख्या है उसमें से हमें छोटी संख्या को घटा देना है, यानी कि छः सौ में से एक सौ दस को घटाना है, तो कितना हमें प्राप्त होगा, छः सौ दस से एक सौ दस को घटाने पर हमें प्राप्त होगा चार सौ नब्बे, है ना। अब क्या करना है, ये जो चार सौ नब्बे प्राप्त हुआ इसको हमें दो से भाग देना है, चार सौ नब्बे को दो से भाग करना है, तो चार सौ नब्बे को हमें दो से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, हमें प्राप्त होगा दो सौ पैंतालीस डिग्री, है ना। तो यहाँ पर हमें एक चीज़ याद रखना है कि यहाँ पर घड़ी के घंटा और मिनट के बीच में दो प्रकार के कोण बन रहे हैं। एक तो छोटा कोण बन रहा है जो 360 डिग्री से छोटा, यानी कि 360 डिग्री टोटल घड़ी में 360 डिग्री का कोण है, ये एक छोटा कोण बन रहा है और एक बड़ा कोण बन रहा है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि 245 डिग्री जो है ये काफ़ी बड़ा कोण है। तो अगला कोण, दूसरा कोण इसका प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इससे हमें 300 जो 60 है, 360 डिग्री, उससे हमें 245 को घटाना पड़ेगा। तो हम लोग घटा लेते हैं, 360 से 245 को घटाना पड़ेगा, तो हमें कितना प्राप्त हो जाएगा, हम 115 डिग्री, यानी कि 115 डिग्री एक कोण है, दस, दस बजकर दस मिनट के बीच, और जो बड़ा कोण बन रहा है वो है 245 डिग्री। हम लोग अगले प्रश्न को जब देखेंगे तो हमारा कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाएगा। तो चले हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है चार बजकर तैंतालीस मिनट। तो यहाँ पर जो हमने आगे पहला प्रश्न में सीखा, क्या सीखा है कि जो पहले घंटा की जो सुई है उस घंटा जो है उसको हमें 60 से गुना कर देना है। तो 60 से गुना कर देंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, 240 प्राप्त होगा। उसके बाद जो मिनट है, मिनट को हमें 11 से गुना करना है। तो 11 से हम लोग गुना कर देते हैं तो हमें कितना, हमें प्राप्त हो रहा है 473। और नियम के अनुसार जो बड़ी संख्या है उसमें से छोटी संख्या को हमें घटाना है। तो हम लोग घटाते हैं, कितना होगा, 473 में से 240 को हमें घटा देना है, हमें प्राप्त होता है 233। और नियम अनुसार अब इस, इसको 2 से भाग करना है। तो 233 को अगर 2 से भाग करेंगे तो हमें कितना प्राप्त हो जाएगा, हमें प्राप्त होता है एक सौ सोलह दशमलव एक सौ सोलह दशमलव पाँच, यानी कि एक कोण जो है, जो छोटा कोण है वो एक सौ सोलह दशमलव पाँच डिग्री का है। अगर हमें ऑप्शन में एक सौ सोलह दशमलव पाँच डिग्री ना मिले तो यानी कि इससे बड़ा कोण हमें दिखे तो हमें क्या करना है, उसको इस 360 डिग्री से 116.5 को घटा देना है। तो हमें जो बड़ा कोण है, बड़ा कोण अर्थात इधर वाला कोण जो है हमें प्राप्त हो जाएगा। अभी जो कोण प्राप्त हुआ है वो छोटा कोण है, वो इस साइड जो छोटा सा हिस्सा है वह कोण है। अगले, अगले प्रश्न में हम लोग और जो है समझने की इसे कोशिश करेंगे। तो चले अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न में हम देखते हैं छः बजकर तीस मिनट दिया हुआ है। तो छः बजकर तीस मिनट के लिए हमारा क्या परिणाम प्राप्त, हम लोग देख रहे हैं यहाँ भी जो चित्र दिया गया है घड़ी का उसमें भी वैसे ही दिखाया गया है। तो सबसे पहले नियम अनुसार हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले जो है छः यानी कि घंटा को हम लोग साठ से गुना कर देते हैं तो हमें प्राप्त हो रहा है तीन सौ साठ। और फिर जो मिनट है वो है तीस, तो तीस को ग्यारह से गुना करते हैं तो हमें प्राप्त क्या होता है, तीन सौ तीस, है ना, तीन सौ तीस प्राप्त होता है। और बड़ी संख्या से छोटी संख्या को घटाएंगे अर्थात 360 से 30 को घटाएंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, 30। और 30 को 2 से भाग करेंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, 15। यानी कि जो छोटा कोण है ये घंटा और मिनट के बीच वह 15 डिग्री का कोण है। और यदि ये 15 डिग्री ऑप्शन में ना रहे, हमें बड़ा कोण निकालना हो तो क्या करेंगे, 360 से पंद्रह को घटा देंगे, है ना, तो हमें कितना प्राप्त हो जाएगा, 345 डिग्री। तो अच्छे इस इस प्रकार से हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर अच्छा लग रहा हो तो ज़रूर हमारे वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा करें और जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में है दो, दस बजकर बत्तीस मिनट। तो दस बजकर बत्तीस मिनट को घड़ी में कैसे दिखाया गया है देख लेते हैं। यह है दस बजकर बत्तीस मिनट। तो इसके, इसका सॉल्व हम लोग कैसे करेंगे? इसका सॉल्व इस प्रकार से करेंगे। जो घंटा है वो उसको हम लोग दस को साठ से गुना कर देंगे तो ये हो गया छः सौ, है ना। और फिर हमारे पास है बत्तीस मिनट, यानी कि इसको ग्यारह से गुना करना है। अगर हम इसको ग्यारह से गुना करते हैं तो कितना, तीन सौ बावन। अब जो है इसको हमें जो बड़ा संख्या है उसमें से छोटा संख्या को घटाना है, तो हम लोग घटाते हैं। तो घटाने पर कितना प्राप्त होगा, छः सौ घटाओ तीन सौ बावन बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ अड़तालीस प्राप्त होता है। अब क्या करना है हम लोग जानते हैं, अब जो है 248 को दो से भाग कर देना है। तो 248 को अगर दो से भाग करेंगे तो कितना प्राप्त होगा, तो हमें प्राप्त होता है 124, यानी कि जो ये 10 और इसके घंटा और मिनट के बीच का कोण कितना है, 124 डिग्री है। अगर हमें ऑप्शन प्रश्न के जो उत्तर है उसके ऑप्शन में 124 डिग्री ना दिखे तो हमें क्या करना होगा, हमें 360 से 124 को घटा देना होगा। 360 में से 124 को घटा देना होगा तो हमें उसका भी आंसर प्राप्त हो जाएगा। तो 360 से अगर हम लोग 124 को घटाएंगे तो कितना प्राप्त होगा, 236 डिग्री। 236 डिग्री, यानी कि बड़ा जो कोण है वो 236 डिग्री का है। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। इसी प्रकार के मज़ेदार ट्रिक वाले वीडियो हमारे चैनल में मौजूद है, आप उन्हें भी देख सकते हैं।